RajkumarJagdale, इनका सवाल ऐसा है कि पॉलिटिकल लीडर बनने के लिए क्या करना चाहिए। आपने ये सवाल एक रॉन्ग व्यक्ति को पूछा है जिसके जीवन में बार-बार पॉलिटिकली क्षेत्र में एक्टिव होने के चांसेस होने के बावजूद, वैसे अवसर बार-बार आने के बावजूद, जिसने कभी उस फील्ड में एक्टिव होने का सोचा नहीं, ऐसे व्यक्ति को आप ये सवाल पूछ रहे हो। उसके पीछे के कारण भी मैंने बता दिए कि मुझे जो एडजस्टमेंट करने पड़ते हैं पॉलिटिक्स में वो मंजूर नहीं थे। मैं अपने जीवन में अपने मूल्यों के साथ में, अपनी शर्तों के साथ में, अपने विचारों के साथ में जीना चाहता था। और मुझे जो मैंने खुली आंखों से देखा, पॉलिटिक्स बहुत नज़दीक से देखा, खासकर पार्टी पॉलिटिक्स जिसको हम कहते हैं, सत्ता का पॉलिटिक्स जिसको हम कहते हैं, बहुत नज़दीक से देखा, तो मुझे लगा कि ये मेरे व्यक्तित्व को सूट नहीं होता है। तो मैं आपको कैसे सलाह दूं? इसका मतलब ये नहीं है कि पार्टी पॉलिटिक्स में जो लोग काम करते हैं, होते हैं, वो सभी अप्रामाणिक होते हैं। काफ़ी अच्छे लोग होते हैं। इसीलिए देश की जो कुछ आज अच्छी व्यवस्था है वो ऐसे ही पॉलिटिकल लीडर्स के कारण है। आखिर में पॉलिटिकल लीडर्स ही देश को दिशा देते हैं, चलाते हैं, ऐसा मैं नहीं कहूँगा। देश को तो सही मायने में चलाते हैं वो तो हमारे I S, I P S officer वगैरह जो होते हैं वो चलाते हैं, ब्यूरोक्रेसी चलाती है, लेकिन दिशा देने का काम तो पॉलिटिकल लीडर्स करते हैं। तो इसलिए पॉलिटिक्स के क्षेत्र में भी अच्छे लोग होने चाहिए, प्रामाणिक लोग होने चाहिए। हमारा मानस कैसा है, हम जीवन में क्या करना चाहते हैं, कहां तक हम एडजस्टमेंट कर पाते हैं, कहां तक हम जी हुजूरी करना चाहते हैं, कर पाते हैं, इन सब चीजों पर प्रैक्टिकली सोचकर हमने अपने जीवन में निर्णय लेना चाहिए। लेकिन मैं डेफिनेटली ये सलाह दूंगा कि केवल पैसे कमाने के लिए, केवल सत्ता प्राप्त करने के लिए और उसका उपयोग और ज़्यादा पैसे कमाने के लिए पॉलिटिक्स में नहीं जाना चाहिए। सभी के हिस्से ये बात नहीं आती है, कुछ लोगों के हिस्से में ये बात आती है और उसके परिणाम भी बहुत अच्छे आगे नहीं होते। ना ही उनको कोई याद रखता है, ना ही उनको सही मायने में सम्मान मिलता है। उन्हीं पॉलिटिशियंस को सम्मान मिलता है जो पब्लिक के लिए बहुत कुछ कर पाते हैं और इन चीज़ों से ज़्यादातर दूर रहते हैं।
पॉलिटिक्स एक बहुत बड़ा विचित्र क्षेत्र है, वहाँ बहुत टफ पर्सनैलिटी चाहिए तो आप टिक सकते हो। ये सब चीज़ें करने की क्षमता आप में है, आप करना चाहते हो, उस ढंग से ये सब चीज़ें करने के लिए आपकी तैयारी है, ये सब प्रैक्टिकल सोचकर, प्रैक्टिकली सोचकर हमने निर्णय लेना चाहिए। अगर आप पॉलिटिक्स में कुछ अच्छा करना चाहते हो तो आप में विशेषताएं भी होनी चाहिए। ऑल्सो रैन कर कर आप पॉलिटिक्स में जाओगे तो कहीं नहीं बचोगे, जिंदगी भर थोड़े बहुत पैसे कमा लोगे, थोड़ी बहुत शराब पीने को मिलेगी, मौज मजा करने को मिलेगी और जिंदगी भर ऐसे ही कार्यकर्ता कर कर जीते रहोगे। आप में लोगों को, जिसको हम नेतृत्व गुण कहते हैं, लोगों को प्रभावित करने की क्षमता चाहिए, आगे ले जाने की क्षमता चाहिए, संगठन कौशल चाहिए। ये कुछ गुणों के साथ में अगर आप पॉलिटिक्स में जाओगे तो पॉलिटिक्स में भी लोगों की बहुत ज़रूरत होती है, हर एक को ज़रूरत होती है, तो आपका स्थान क्रिएट हो सकता है। तो उस दिशा में प्रैक्टिकली सोचिए और जाइए। मैं तो इस बारे में सलाह देने वाला बहुत ही रॉन्ग व्यक्ति हूँ। मैं तो लोगों को जीवन भर मेहनत करो, काम करो, अपेक्षा मत रखो, ये सिखाने वाला आदमी हूँ। वैसे ही अपने जीवन में करते आया हूँ। और पॉलिटिक्स में तो इससे विपरीत आपको भूमिका लेनी पड़ती है। अपने आप को आगे बढ़ाओ, अपने आप को प्रोजेक्ट करो, अपने आप को बाकी लोगों को दूर कर कर आगे बढ़ाओ, ये सभी प्रवृत्तियां उसमें होनी चाहिए। ये पॉलिटिक्स करने की क्षमता जिनमें है, तैयारी है, उन्होंने जाना चाहिए। और सबसे बढ़िया होता है कोई अच्छी पार्टी ज्वाइन कर ले और कोई अच्छा प्रभावी नेता के साथ में जुड़ जाए तो चांसेस बढ़ते हैं आगे बढ़ने के।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।